सहानुभूति की महत्वपूर्ण सीख, नैतिक कहानी। मोहन और राज दो अच्छे दोस्त थे। वे एक ही क्लास में पढ़ते थे और हमेशा एक दूसरे के साथ खेलते और समय बिताते थे। एक दिन वे स्कूल से घर वापस आ रहे थे। राज ने अपने दोस्त मोहन से कुछ देरी से बात करने के लिए कहा, मोहन, मैंने देखा है कि एक गरीब आदमी जल्दी से चल रहा था और उसके पास खाने के लिए कुछ नहीं था। हमें उसकी मदद करनी चाहिए। मोहन ने इस पर सहमति दी और वे उस गरीब आदमी के पास पहुँचे। वे ने उसको थोड़ा पैसा और खाने का एक पैकेट दिया। उस आदमी ने बहुत आभारी होकर उनकी मदद की सराहना की। फिर वे अपने रास्ते चल दिए, लेकिन मोहन और राज को अपनी मदद की खुशी मिली। कुछ समय बाद मोहन और राज एक दिन एक बड़े मुश्किल के सामने आए। वे दोनों फंस गए और उन्हें तय किसी भी तरह कामयाब होने का रास्ता नहीं मिल रहा था। तब एक दिन उन्हें वही गरीब आदमी मिला जिन्होंने पहले किसी की मदद की थी। वह दोनों को अपने घर बुलाया और उनके लिए खाना बनाया। उसने मोहन और राज की मदद की उनके दुखों को कम करने में। मोहन और राज को यह समझ में आ गया कि जब वे उस गरीब आदमी की मदद करने में सहानुभूति दिखाए थे तो अब वही गरीब आदमी उनकी मदद कर रहा था। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि सहानुभूति और दूसरों की मदद करने की चाह किसी के जीवन में सफलता और सुख का रास्ता बना सकती है। जब हम दूसरों की मदद करते हैं तो यह हमारे खुद के जीवन में भी खुशियों का स्रोत बन सकता है।